हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनीत और मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल you and Me पे। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, हमने अपने चैनल you and Me पर विभिन्न प्रकार की वीडियो को पोस्ट किया है और समय समय पर जो वास्तु दोषों को लेकर भी है, हमने बहुत सारी वीडियो बनाई कि घर का वास्तु दोष कैसा होना चाहिए, ऑफिस का वास्तु दोष कैसा होना चाहिए, ये इसके बारे में हमने विस्तार से आपको बताया है। और आप जानते हैं कि बहुत सारी वीडियो हमने दादी माँ के नुस्खे हैं, नानी माँ के नुस्खे हैं, जो घरेलू बच्चों को उपाय होते हैं, वो कुछ छोटे मोटे टोने टोटके होते हैं, उनके उपाय हमने आपको बताने का प्रयास किया है विभिन्न वीडियो के माध्यम से। तो हमारी कोशिश यही रहती है कि जो छोटे छोटे दादी माँ के नुस्खे हैं, नानी माँ के नुस्खे हैं, इनका जो उपाय है वो घरेलू हो जाए तो बेहतर रहता है, क्योंकि हर एक चीज़ के लिए आप किसी के ऊपर निर्भर नहीं रह सकते। तो हमारी कोशिश यही रहती है अपनी वीडियो के माध्यम से कि आपको छोटे छोटे उपाय बताए जाएं, चाहे वो घर के वास्तु को हो या ऑफिस के वास्तु दोष हो, दादी माँ के, नानी माँ के नुस्खे हों या और दूसरे प्रकार के विषय हैं। दूसरा, हमने आपको अलग अलग सेक्टर के बारे में, जैसे एचआर के बारे में बताया था, रिक्रूटमेंट पॉलिसी क्या होती है, क्या उसको हम किस प्रकार से करते हैं, वो भी हमने आपको बताया था। स्टॉक मार्केट के बारे में हमने बहुत सारी वीडियो बनाई है, तो उनको भी आप देखकर कमाई करने के एक नज़रिया नज़रिया तैयार कर सकते हैं, क्योंकि आप सबके पास स्मार्टफोन होते हैं, अपना अकाउंट ओपन करके किस प्रकार से चार्ट देखते हैं, क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए, किस प्रकार से बाइंग करते हैं, सेलिंग करते हैं। तो कोशिश करते हैं कि हम एक कमाई का नया नजरिया आपको बता सकें। आज दोस्तों हम आपको बता रहे हैं वास्तु दोष के बारे में शयन कक्ष में, कि जो हमारे सोने का कमरा होता है जहां पर हम सोते हैं, वो कमरा कहाँ होना चाहिए। दोस्तों कोशिश यही होती है कि दक्षिण पश्चिम में, दक्षिण पश्चिम यह कोण सोने के कोण के मतलब शयन कक्ष के लिए जो हमारा बिस्तर वाला रूम होता है, बेडरूम जिसे हम बोलते हैं, उसके लिए सबसे बेहतर होता है। इससे बेहतर जगह कोई नहीं हो सकती। दूसरा, नॉर्थ का कोना, नॉर्थ का कोना, ये हमारा कोना हो गया नॉर्थ का, ये वाला कोना इस पर भी हो सकता है, लेकिन सबसे बेस्ट जगह हमारी ये होती है जहां पर हम अपना शयन कक्ष बना सकते हैं। लेकिन यदि आपने देखा होगा कि किसी और कोण में बन जाता है, मान लीजिए आग्नेय कोण बन जाता है। आग्नेय कोण क्या होता है? दक्षिण पूर्व का कोण हो जाता है। ये कोण, इसे बोलते हैं हम दक्षिण पूर्व कोण, इस कोने में आग्नेय कोण।
अगर आग्नेय कोण में हमारा शयन कक्ष या बेडरूम बन जाता है तो हमें दिक्कत हो जाती है। उन दिक्कतों के लिए आप क्या कर सकते हैं कि अपना जो सिर होता है, सिर को हमेशा पूर्व या दक्षिण, पूर्व या दक्षिण में सिर करके सोएँगे तो उससे एक रिलीफ मिल जाता है दोस्तों, रिलीफ मिल जाता है। दूसरा, शांत चीजें, शांत जैसे शांत समुद्र होता है, उसकी गहराई का पता नहीं होता लेकिन फिर भी वो शांत होता है। और इस प्रकार के बिल्कुल शांत चित्र या कोई भी पेंटिंग वगैरह अपने इस रूम में लगाएँगे तो भी आपका मन थोड़ा शांत रहेगा और जो वास्तु दोष वहां पे क्रिएट हो गया है, बन गया है, उसको भी हम थोड़ा सा अवॉइड करने में कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि मन को अगर हमने अपने शांत कर लिया तो हम हर एक चीज़ पर एग्रेसिव नहीं होंगे, और हर एक चीज़ पे यदि हम एग्रेसिव हो रहे हैं तो इसका मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम्स है। तो यदि हमारा शयन कक्ष में शांति है तो फिर हम आगे अपने बिजनेस को भी अच्छा कर सकते हैं, अपनी नौकरी अच्छे से कर सकते हैं, अपने परिवार की परवरिश अच्छे से कर सकते हैं। इसलिए कोशिश कीजिए कि जो हमारा वास्तु दोष के हिसाब से जो शयन कक्ष है वो साउथ वेस्ट हो, दक्षिण पश्चिम में होना चाहिए। उत्तर दिशा में भी ठीक है, लेकिन ये कहीं और नहीं होना चाहिए। यदि आपने इसको दूसरे कोणों में बना दिया, आग्नेय कोण बना दिया या कहीं और बना ले तो फिर वहां पर प्रॉब्लम आ जाती है। तो वहां पर शांत चीजों को तवज्जो दें। दूसरा, आप इसको चीज को दूर करने के लिए एक और कर सकते हैं, आप राम चरित्र का, रामचरित्र का पाठ आप घर में कर सकते हैं, हफ्ते में एक बार या दो बार कर लें। या फिर आपने सुना होगा सुंदरकांड का पाठ है, तो सुंदरकांड का पाठ आप अपने घर में कर सकते हैं, आप खुद ही पढ़ सकते हैं सुंदरकांड के पाठ को, ये नहीं कि किसी पंडित को बुलाने की जरूरत है, आप खुद पढ़ लें। और इसका एक छोटा सा उपाय है, बार बार अपने कोशिश किए जब भी आप साफ सफाई करें थोड़ा सा अपने फर्नीचर में चेंज कर लें, सोफे सेट को इधर से कर लें, ड्राइंग रूम के अंदर थोड़ा चेंजेस कर दें, या फिर बच्चों की स्टडी टेबल से उसमें चेंज कर दें, आपका जो बेडरूम है उसके अंदर भी थोड़ा चेंज करते रहें, हल्का आप बेड को इधर से उधर कर सकते हैं, या कोई आपने चेयर्स की या कोई स्टडी टेबल्स की सेटिंग कर रखी उसको आप बदल सकते हैं। यदि आप अपने फर्नीचर को बार बार बदलते रहेंगे तो एक नई लुक सी आपके अंदर आती रहेगी, और नई लुक आएगी तो जाहिर सी बात है पुरानी चीजों को आप भूलने का प्रयास करेंगे, और पुरानी चीजों को भूलने का प्रयास करेंगे तो यही वास्तु दोष की जो नेगेटिविटी बनी है उसको कम करने का प्रयास करेगा। एक और आप छोटा सा उपाय कर सकते हैं कि यदि आप एग्रेसिव जो फोटो होती हैं, जैसे कोई शेर है शिकार कर रहा है, हाथी है वो तांडव कर रहा है, पशुओं को नुकसान पहुंचा रहा है, जंगली कुत्ते हैं, इस प्रकार की एग्रेसिव फोटो न लगाएं। हमेशा ऐसा लगाएं जहां पर हिरने अपनी जो ग्रास फील्ड पे है वो अपनी ग्रास चाव कर रही हैं या फिर मछलियाँ तैर रही हैं। हँसते खेलते अगर आप पेंटिंग्स यूज़ करेंगे या जहाँ पर शांति है वहाँ की पेंटिंग आप अगर यूज़ करेंगे तो आपकी जो मनोवृत्ति है वो शांत रहेगी और मनोवृत्ति अगर शांत रहेगी तो आप बेहतर पॉजिटिवनेस की एनर्जी आप लेकर आ सकते हैं। तो ये छोटे छोटे उपाय हैं जो हमने आपको बताए हैं कि यदि आपके घर में कोई भी वास्तु दोष हो गया है, चाहे वो आपके बेडरूम का है या फिर किचन का है या किसी प्रकार का है, तो सब प्रकार का हल एक ही है कि आप घर के अंदर रामचरित्र का पाठ करें या फिर आप सुंदरकांड का पाठ कर लें और कोशिश करें कि मंगलवार को अगर आप फास्ट रखते हैं या ना रखते कोई बात नहीं, लेकिन मंगलवार को यदि आप जितनी भी आपकी श्रद्धा है उसके हिसाब से अगर प्रसाद का वितरण कर पाएँ, मंदिर में जाएँ, दर्शन करें बजरंगबली जी के और फिर उसके बाद प्रसाद का वितरण कर लें, तो यह भी एक पॉजिटिव एनर्जी गेन करने का बहुत ज़बरदस्त तरीका होता है। आप जाएंगे, बच्चों में प्रसाद का वितरण करेंगे, पाँच मिनट वहाँ मंदिर में शांति से ध्यान लगाएं, तो यह भी एक बहुत बड़ी पॉजिटिव एनर्जी आपके अंदर डेवलप हो जाएगी। तो यह करने छोटे छोटे उपाय करने से ही, जैसे मैंने बताया आपको घर का फर्नीचर है उसको आप बार बार चेंज करते रहें, हर महीने में एक बार नया लुक देने का प्रयास करें, कुछ अलग कर लें, क्योंकि आप जानते हैं कि हाँ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जा, हो सकती हैं इस चीज़ से, तो कुछ चेंज लेके आ जाएं, वो चेंज आपको मोटिवेट करेगा पॉजिटिव रहने के लिए। और जो पेंटिंग है वो भी अपने घर में बिल्कुल शांत पेंटिंग लगाएं, जैसे समुद्र वगैरह की पेंटिंग लगा ली, जो हिरण के हिरण है वो अपने झुंड के साथ खेल रहे हैं, इस प्रकार की पेंटिंग लगा ली, या मछलियाँ पानी में तैर रही इस प्रकार की पेंटिंग लगाई, मतलब जिसमें शांत हो, एग्रेसिवनेस पेंटिंग आप अपने घर में प्रयोग ना करें। तो ये छोटी छोटी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, ये यदि आप करते हैं तो आपको यकीन मानिए अवश्य ही लाभ होगा। और अगर कोई नया मकान वगैरह बना रहा है तो वो इन चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखिए। पहले आप जाकर किसी भी कंसल्टेंट से या किसी भी वास्तु के जो जानकार होते हैं उनसे बात करें तो आपको ज़रूर लाभ होगा। तो कोशिश हमारी यही होती है कि समस्या को देखा जाए, उसके बारे में विचार प्रकट किया जाए, लोगों को समझाया जाए, उनकी जनरल नॉलेज को बढ़ाया जाए, ताकि लोग इन चीज़ों को, छोटी छोटी चीज़ों को करके आप अपने घर के इन्वायरमेंट को पॉजिटिव कर सकें। तो दोस्तों हमारा प्रयास यही रहता कि सब सुख रहे, शांति रहे और अपने काम धंधों में वृद्धि कर सके। मन शांत रहेगा तो चारों तरफ शांति शांति रहेगी। तो बने रहिए हमारे साथ। और यदि आपने हमारे चैनल को लाइक और शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, thank you for watching you and me.